हेलो फ्रेंट्स सब कूराम राम नमस्ते तो आप सब लोग कैसे हो तो फ्रेंट्स आज हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं हमारे गाम का जंगली जो एरिया है वो जंगल दिखाएंगे छोटा सा जंगल है ज्यादा बड़ा नहीं है आप उसको जो बगीचा है जो इस तरी की साइड है जो लेके चलते हैं जोड के अंदर तो अभी यहां से हम जाएंगे अंदर की साइड तो इस साइड आप देख सकते हो यह छोटा सा जंगल है ज्यादा बड़ा नहीं है तो इदर देखते हैं बहुत सारे जो पेड़ पोदे हैं जो यहां पे लगाए हुए है त इसके अंदर एक है पानी की टंग की टूबेल ये सब हैं पर कुछ जानवर है जो मरा हुआ है क्योंकि उत्ते ये सब गूमते रहते हैं तो खा जाते हैं तो अभी पूरा आपको इसका विवू दिखाएं फ्रेंड्स कैसा नजर आ रहा है तो ये देख सकते हो इधर से यहां पर ज्यादा है जो इसमें नीम के पेड़ ही लगे हुए है तो यहां से तो दिखा दिया भी थोड़ा आगे चलते हैं और आप लोगों को है जो और कुछ दिखाते हैं देखते हैं यहां पर क्या देखने के लाइक है जाद है कुछ तो यहां पर नहीं है बस पेड़ पोदे है जो यह सब लगे हुए है लेकिन फिर भी जो आगे की सा जो पेड़ पोदे लगे हुए है जिस कारण से रोस नहीं आपे कम ही आती है लेकिन फाइनली थोड़ी से देर बाद में हम पहुंच जाएंगे पाने के जो टंकी है वहां पे तो यहां पे जो थोड़ा सा अगे देखते हैं अके लिया आने पे जो थोड़ा सा डर भी लगता क्योंकि बहुत ज्यादा है जो कुटे यह गोमते रहते हैं और तो डर नहीं लगता लेकिन कुटे बहुत ज्यादा है तो डर लगता है वैसे तो हम वन स्कोर इन सब को स्कूल चोड़ने के लिए आये थे तो आमने इस चोचा चलो आप लोगों को है जो यहां का जंगल है दिखा देते हैं तो जिस्ट अभी हम पानी की जो टंकी है वहाँ पे पहुंचने वाले हैं तो रही सामने पानी की टंकी चलो चलो आगे चलें यह देखके आ चुके हैं पानी की टंकी के पास में तो यहां पे पीने के लिए है जो नल लगा रखा है और वैसे तह जो गाह में पानी है जो सपलाई होता इससे भी फिर बाकी की जगह है वह दिखाते हैं आम लोगों को अरे क्या हो रहा है तो इसमें पानी है जो बहुत ही कम आ रहा है तो अभी अजो टूबेल चलाई नहीं इसलिए पानी है जो थोड़ा कम आ रहा है और अभी अभी फ्रेंट्स इसके जो मरमत हुए है लग बैक दस या पंदरा दिन हुए है टैंकी की मरमत हुए यह देख सकते हैं आपको तो यहां से तो आप लोगों ने जो अच्छी तरी होगी यह देखिए कैसे खू निकल रहा है तो यहां पर बहुत ज्यादा पेड़ पोदे और कांटे यह सब हैं तो चूब जाते हैं तो देखते हैं कौन से साइड से जाएं यहां से होते हुए जाएंगे साइड यहां से होते हुए है जो चलें तो फ्रेंट्स मेरा तो यह यहां पर जूलने का बहुंत ज्यादा जूमन कर रहा है यहां पर इस तरीमें से पकड़ो है , और जूने लग जो यूंकि भार कोई है नहीं तो दिखा नहीं सकते कि इस तरीके से जूलते에도 का पेड़ों पर थोड़ा बहुत सबान मैंचा हुआ है अभी साइद कोई और चीज बनेगी तो इसमें जो काम ले लेंगे तो फ्रेंस अभी देखते हैं किस साइड से ओके जाएं यहां से सीधा भी वैसे तो जा सकते हैं लेकिन नहीं जाएंगे क्योंकि शीडी लगी हुई है तो सीडी बाल तो आज थाम केले आए फिर कभी वण कोब यजो सात में लेकि आएंगे क्योंकि सात में गोमने में बहुत ज्यादा जो मचाते है तो यह देख यह फिर अजकी है है जो हम उपर की साइड है जो यहां पर आ चुके है गमी तो यह से देखं के वहुट सारे पेड़ पोट है जो अच्छी तरीके से आप लोगों को नजराएंगे है उपर कुन आते ही जो जादा अच्छी से nantilा सूरज बगवान की रोज नहीं आ रहा है और आप लोगों को वह बहुत अच्छे से हैं जो नजर आ रहोगा, यहां का फिरसघ्या का इता है, तो एक बर फिर से आप लोगों को यहां का फिर ईाऊची तरीके से जो दिखाते, दो फ्रेंड्स, यहां से हम लोग स्टार्ट करें, तो यह देख सकते हूँ, आगे का जो कुछ दिकाई नहीं देता है, क्योंकि बहुत पास-पास में पेड़ है, जो यहां पे लगे हुए है, तो यह देखें, आज तो बादल यह सब तो नहीं हो रखे हैं, मोसम है जो अच्छा है, ना ज्यादा गर्मी है, ना ज्यादा जो ठ हन्ची के साइड आप को मैं ने दिखा था अभी अभी हम नीचे थे तो वहां से आप लोगों को सब कुछ दिखा दिया था तो तो फ्रेंट जैसे कि मैंने आप लोगों को बताए था किया आप ज्यादा नीम के पेड है जो लगे हुए हैं तो आप लोगों ने देख लिया कितने सारे जो पेड लगे हैं यहां पर इसमें अभी पानी डल रहा है तब हमने पानी प्या था तो थोड़ा काम हा रहा था अभी पानी को चालू कर दिया है तो फ्रेंड्स आप लोगों को यह जो बहुत ही अच्छे तरीके से हमने दिखा दिया कि हमारे गाम का जो जंगल है चोटा सा जंगल है ज्यादा बड़ा नहीं है तो आप लोगों को यह जो बहुत ही अच्छे तरीके से जो सारा कुछ दिखा दिया तो यह जो यह जो यह जो वीडियो में तब तेक, बाई बाई